ओके स्टूडेंट्स, अब मज़ीद आगे बढ़ते हुए चैप्टर नंबर वन के अब हम बात कर लेते हैं कि Sets की नोटेशन क्या होती है और सेट से रिलेटेड हम कुछ टर्मिनोलॉजीज़ के ऊपर बात करते हैं। प्रीवियसली हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने Sets की डेफिनेशन को देखा और हमने ये बात पढ़ी कि Sets की डेफिनेशन क्या होती है और उसके अंदर well defined and not well defined ये किस तरह के Sets होते हैं आपके पास। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सेट की नोटेशन की। तो नोटेशन ऑफ Sets के लिए मैथ्स में हर चीज़ बड़ी इजी करके हम जो है पेश कर रहे होते हैं। तो हमेशा होता क्या है कि Sets को जो हम रिप्रेजेंट करते हैं वो थ्रू कैपिटल लेटर्स करते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैं आपके सामने लिख देता हूँ कि जब हम नोटेशन की बात कर रहे हैं सेट की नोटेशन की, तो it is always, आप याद रखें, it is <clears throat> always sorry it is always represented by capital letters, ठीक है। अच्छा, कैपिटल लेटर्स आपके पास इंग्लिश के अंदर 26 लेटर्स हैं, तो आप क्या करेंगे, या तो आप फर्स्ट थ्री लेटर्स यूज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल आप यूज़ कर लें ए, बी या सी, या आप यूज़ कर सकते हैं एक्स, वाई, जेड, ओके। या तो first three letters of English alphabet या last three letters of English alphabet आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं for the notation of a set, ठीक है। आ, एक एग्जांपल दे देता हूँ, मिसाल के तौर पे आ, अगर मैं आपके सामने एक सेट बोलूँ, the set of first three letters of English alphabet, तो वो सेट आप किस तरह से बनाएंगे। देखें हम किस तरह से बनाएंगे। पहले तो मुझे उस सेट को एक नाम देना होगा, मैं सेट को नाम दे देता हूँ ए का। अब मुझे क्या चाहिए, first three letters of English alphabet. अच्छा, यहाँ पे आपने ख्याल ही रखना है कि जो सेट के मेंबर्स होंगे या जो सेट के एलिमेंट्स होंगे उसको आपने स्मॉल अल्फ़ाबेट्स में लिखना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, A B C. Okay, clear. बड़ी आसान सी बात है कि सेट को हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं या उसकी नोटेशन क्या होती है और हम उसके एलिमेंट्स को कैसे लिखते हैं। तो नाम देते हैं हम कैपिटल लेटर से और जो एलिमेंट्स होते हैं उसको हम स्मॉल लेटर से लिखते हैं। ओके, अच्छा, अब हम कुछ टर्मिनोलॉजीज़ के ऊपर बात करते हैं। तो आपके पास मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजीज़ हैं सेट के अंदर जो कि आपने सुनी भी होगी, पढ़ी भी होगी डेफिनेटली, कि सबसेट क्या होता है, प्रॉपर सबसेट क्या होता है, सुपर सेट क्या होता है, यूनिवर्सल सेट क्या होता है, Equal Sets क्या होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हम एक एक करके बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सबसेट के ऊपर। ओके, तो सबसेट, ये पहली बात हो गई हमारे पास notation of a set. Second है आपके पास सबसेट। अच्छा, नाम से डिफाइंड है, सब कहते हैं किसी छोटे पार्ट को, ठीक है। तो सबसेट को हम किस तरह से लिखते हैं, अब हम यहाँ पे दो Sets को कंपेयर कर रहे होते हैं एक दूसरे से, तो रिप्रेजेंटेशन आपके पास कुछ इस तरह से कि B is a subset of A, हम इस तरह से लिख रहे होते हैं B is a subset of A कब, if every element of B is also an element of A. ठीक है भाई, तो ये आपके पास इंग्लिश के अंदर सबसेट की डेफिनेशन है कि, अ, सबसेट क्या होता है कि रिप्रेजेंटेशन है B is a subset of A, ठीक है, इस तरह से C और नीचे हम एक बार लगाते हैं। If every element of B is also an element of A, अगर B के तमाम एलिमेंट्स A के भी एलिमेंट्स हैं तो इस तरह के सेट्स को हम सबसेट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास सेट A है, uh, which is for example 1 2 3 4, और एक और सेट है आपके पास set B which is for example 2 comma 4। ठीक है, अब according to the definition if all the elements of B या if every element of B is also an element of A then B is called as the subset of A। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं भाई, B के एलिमेंट्स है मेरे पास 2 और 4। अब मुझे देखना होगा कि क्या सेट A के अंदर 2 4 मौजूद हैं। डेफिनेटली 2 4 मौजूद हैं। ठीक है, कुछ एक्सेस में ज़रूर हैं लेकिन हमें एक्सेस एलिमेंट्स से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें सिर्फ ये देखना होगा कि B के तमाम एलिमेंट्स भी A के एलिमेंट्स होने चाहिए। It means B is a subset of A। ठीक है, तो this is example for the subset. अच्छा, एक और एग्जाम्पल भी है, एक और एग्जाम्पल आप इस तरह से भी ले सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं एक सेट ले रहा हूँ A which is for example 1 2 3, और एक और सेट में ले रहा हूँ B which is again 1 2 3। Now according to the definition हमें चेक करना होगा क्या B के तमाम एलिमेंट्स A के अंदर मौजूद हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि B के एलिमेंट्स हैं 1 2 3 और यहाँ पे भी 1 2 3 हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर दोनों सेट के एलिमेंट्स सेम भी हों, अगर दोनों एलिमेंट्स, अगर दोनों सेट के एलिमेंट्स सेम भी हो तब भी वो एक दूसरे के सबसेट कहलाते हैं। ठीक है, एक्सिस में एलिमेंट्स आ जाएं तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अगर सेम एलिमेंट्स हो जाएं तब भी आपके पास वो सबसेट ही कहलाता है। So this is the definition for subset. अच्छा, नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारे पास proper subset. Okay, now what is proper subset, ये हम यहां बात कर लेते हैं। Proper subset, proper subset. Okay, अब अगर आप इसके वर्ड के ऊपर गौर करें, प्रॉपर सबसेट होना चाहिए। अब प्रॉपर सबसेट की रिप्रेजेंटेशन क्या होती है, इसको हम एक मुख्तलिफ अंदाज से रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी रिप्रेजेंटेशन है आपके पास इस तरह से कि B is a proper subset of A, यहाँ नीचे बार नहीं आता। और डेफिनेशन क्या है कि if there exist an element If there exist an element in A which is not in B, which is not in B, ठीक है, थोड़ी सी मुख्तलिफ बात है। बात क्या है कि B is a proper subset of A if there exist an element in A, यानी सेट A के अंदर एक ऐसा एलिमेंट लाजमी होगा which is not in B, जो कि B के अंदर नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम इसको एग्जाम्पल से देखते हैं। इसकी एग्जाम्पल आपके पास अगेन मैं इस तरह से दे देता हूँ, एक सेट है आपके पास ए, मैं एलिमेंट चेंज कर देता हूँ ए बी सी डी, और एक और सेट है आपके पास B which is for example B comma D. Okay, अब अकॉर्डिंग टू the definition ये बात तो सबसेट के अंदर आपने लाजमी रखनी है कि all the elements of B, यानी जो छोटा सेट है, दो सेट्स को हम कंपेयर कर रहे हैं, सब सेट होता है छोटा सेट, यानी छोटे सेट के तमाम एलिमेंट्स बड़े सेट के अंदर मौजूद होने चाहिए और बड़े सेट के अंदर एटलीस्ट एक ऐसा एलिमेंट लाजमी होना चाहिए जो कि बी के अंदर मौजूद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बी और डी, यानी बी के एलिमेंट्स ए के अंदर मौजूद है और यहाँ पे कम से कम एक एलिमेंट ए ऐसा मौजूद है जो कि बी में नहीं है। एक से ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन कम से कम आपके पास एक होना चाहिए। जबकि जब हमने सबसेट की बात करी तो उसके अंदर हमने ये देखा कि अगर दोनों सेट के एलिमेंट सेम भी हो तब भी वो सबसेट कहलाते हैं, ठीक है। अगर दोनों सेट के एलिमेंट सेम भी हो वो सबसेट होता है, लेकिन प्रॉपर सबसेट के लिए कम से कम एक एलिमेंट ऐसा ज़रूर होना चाहिए जो कि यानी एक एलिमेंट बड़े सेट में जो कि छोटे वाले सेट में ना हो, ठीक है। So this is proper subset. अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं सुपर सेट की। सुपर सेट नाम से डिफाइंड है, सब कहते हैं छोटे को, सुपर कहते हैं बड़े को। अब सुपर सेट क्या होता है हम डेफिनेशन देख लेते हैं। Super set, okay, so super set आप इसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं कि A is a superset of B कब, if B is a subset of A. Okay, बहुत आसान सी बात है, यानी A B का सुपरसेट तब कहलाएगा कब कि जब B यानी if B is a subset of A, यानी अगर B A का सबसेट होगा तो A उसका सुपरसेट कहलाएगा और B जो है उसका सबसेट होगा। Okay, so this is superset. अच्छा, उसके बाद हम बात कर लेते हैं यूनिवर्सल सेट की। यूनिवर्सल सेट क्या होता है आपके पास, डेफिनेशन देख लेते हैं। Universal set, okay, universal set एक ऐसा सेट होता है which consist of all the elements, ठीक है। एक ऐसा सेट जिसके अंदर तमाम एलिमेंट्स मौजूद हों, उस सेट को हम कहते हैं यूनिवर्सल सेट। ओके, सो आप इसकी डेफिनेशन लिख सकते हैं, a set which consist of Consist of all the elements. Okay, so this is universal set. Okay, तो अब तक हमने क्या बात करी, हमने सेट की नोटेशन के ऊपर बात करी, हमने सबसेट के ऊपर बात करी, इसके अलावा हमने प्रॉपर सबसेट और सुपर सेट के ऊपर बात करी, और इसके अलावा यूनिवर्सल सेट। दो और डेफिनेशंस आपके पास हैं जो कि मैं अभी आपके लिए करवा रहा हूँ, बट उसके लिए मुझे ये वाला बोर्ड रब करना होगा। So please give me a second. Okay, तो मैंने ये वाला साइड आप लोगों के लिए रब कर लिया है। तो दो डेफिनेशंस और रह गई हैं आपके पास सेट से regarding. First is equal sets. So equal set क्या होता है, नाम से डिफाइन है, वो सेट जो कि इक्वल हो, Equal Sets, ठीक है। अच्छा, अब मैथ्स किस चीज़ को इक्वल कह रहा है? Sets के अंदर मैथ्स इक्वल इसको, इस ऐसी चीज़ को कहता है, यानी फॉर एग्जांपल हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे इस तरह से, A is equal to B कब, if and only if each element of A, इस इस तरह से लिखते हैं, if and only if each element of A, each element of A is also an element of B, is also an element of B, ठीक है। इक्वल सेट यानी दो ऐसे Sets के जिसके अंदर आपके पास क्या है, if and only if each element of A is also an element of B, यानी अगर ए के तमाम एलिमेंट्स बी के एलिमेंट्स भी हैं तो ऑटोमेटिकली वाइस वर्सा बी के तमाम एलिमेंट्स ए के एलिमेंट्स भी होंगे। तो इस तरह के Sets को हम Equal Sets कहते हैं। ओके, उसकी एग्जाम्पल क्या हो सकती है आपके पास? The example would could be, मिसाल के तौर पे आपने एक सेट ले लिया, मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, और एक और सेट में ले लेता हूँ बी, उसके भी सेम एलिमेंट्स हैं, plus minus multiplication and the sign of division. तो ये दोनों Sets आपके पास Equal Sets हैं, ठीक है। क्यों इक्वल सेट है? क्योंकि जो ए का एलिमेंट है वही बी का एलिमेंट है, एंड वाइस वर्सा जो बी का एलिमेंट है वही आपके पास ए का एलिमेंट है, और इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। Okay, so one final definition is left which is equivalent set. Okay, now equivalent set, equivalent sets, अच्छा दो मुख्तलिफ नाम है, एक है इक्वल सेट, एक है इक्विवेलेंट सेट। अब दोनों की रिप्रेजेंटेशन भी मुख्तलिफ है। इसको आप इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी A is equivalent to B कब, if they have same number of elements, if they have same number of elements, ठीक है। अगर दो सेट के एलिमेंट्स बराबर हैं, मिसाल के तौर पर पहले सेट के एलिमेंट छः हैं तो दूसरे के भी छः होने चाहिए, पहले के अगर मिसाल के तौर पर तीन है तो दूसरे के भी तीन होने चाहिए। यानी यहाँ पे शर्त जो है वो सिर्फ ये है कि number of elements should be same. Elements क्या हैं वो सेम नहीं होने चाहिए, number of elements should be same. किस तरह से, मैं एग्जांपल देता हूँ। अच्छा, एग्जांपल बताने से पहले मैं एक और वर्ड बताता हूँ कि जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है उसको हम कार्डिनलिटी भी कहते हैं, कार्डिनलिटी। तो हम इक्विवेलेंट Sets के लिए ये बात भी करते हैं कि if two sets have same cardinality then they are also called as equivalent set. तो ये वाली डेफिनेशन भी मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूँ कि कहीं आप द वर्ड कार्डिनलिटी से आप कंफ्यूज ना हो। तो और करके लिख देता हूँ मैं, और cardinality must be must be same. Okay, so this is overall the whole definition for equivalent set. Example हम देख सकते हैं, मिसाल के तौर पे एग्जाम्पल है, एक सेट है आपके पास वन टू थ्री, छोटा सेट ले लेते हैं, और एक और सेट है आपके पास B which is A comma B comma C. Okay, मैंने सेट ए के एलिमेंट्स लिखे हैं वन टू थ्री और सेट बी के एलिमेंट्स लिखे हैं ए बी सी। दोनों एलिमेंट यानी दोनों सेट के एलिमेंट्स तो मुख्तलिफ हैं but the number of elements are same. पहले सेट के अंदर तीन एलिमेंट्स, दूसरे सेट के अंदर भी तीन elements. So this is it for this lecture video. Hopefully आपको ये समझ में आई होगी। So will meet you very soon in our next lecture video. Till then, अल्लाह हाफिज़।